श्री राम दोस्तों, आज हम आपको राम कथा सुनाएँगे। राम कथा सुनने का इतना महात्म है कि इसके सुनने मात्र से मनुष्य की सभी इच्छाएँ पूर्ण होती हैं और अंत में वैकुंठ की प्राप्ति होती है। तो आपको यदि यह कहानी अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। राम कथा इस प्रकार है। भगवान श्री राम, लक्ष्मण और सीता जी पिता दशरथ जी की आज्ञा पालन करने के लिए वनवास चले गए। रास्ते में सारे तीर्थ, गंगा, जमुना, गोमती वगैरह में तर्पण किया। वन में फल, फूल, कंद मूल खाकर जीवन यापन करते थे। कार्तिक माह एकम को राम जी की आज्ञा से लक्ष्मण जी कंद मूल तोड़कर लाए। सीता जी के आगे रख दिए। सीता जी ने उनकी चार पत्तलें बनाई। लक्ष्मण जी पूछने लगे, माता जी, आपने चार पतलें किस लिए बनाई हैं? सीता जी बोली, एक पत्तल राम जी की, एक पत्तल लक्ष्मण जी की, एक पत्तल गोमाता की और एक पत्तल मेरी। राम और लक्ष्मण जी ने अपनी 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 पत्तलें उठा ली और एक गौ माता के आगे रख दी। सीता जी ने अपनी पत्तल नहीं उठाई और ना ही गौ माता ने। राम जी ने सीता जी से पूछा, आपने फल आहार क्यों नहीं किया? तब सीता जी ने कहा, मेरा तो राम कथा कहने का नियम है। राम कथा कहने से पहले मैं फल आहार नहीं करूँगी। तब राम जी ने कहा, राम कथा मुझे सुनाओ। सीता जी बोली, आप तो हमारे पति देव हैं, आपको राम कथा कैसे सुनाऊं? लक्ष्मण जी बोले, माता जी, तब आप राम कथा मुझे सुनाएँ। सीता जी बोली, आप तो शादीशुदा देवर हैं, औरतों की बातें औरतें ही जाने। तब लक्ष्मण जी सोचने लगे, वन में औरतें कहाँ से आएँगी? तब लक्ष्मण जी ने धरती पर माया नगरी बसा दी। उस नगरी में सभी चीज़ें जैसे महल, बर्तन, कपड़ा, काम करने की सभी चीज़ें सोने की थी। उस नगरी का नाम सोने की नगरी रखा गया। उस सोने की नगरी में आदमी औरतें सभी को अपने ऊपर बहुत गर्व था। कोई भी व्यक्ति गरीब नहीं था। राजा से लेकर भंगी तक गर्व में पागल थे। सीता जी कुएँ पर गई। वहाँ पनिहारने पानी भरने आई। उनका मटका, झालर, इडनी तीनों सोने की थी। सीता जी कुएँ पर बैठी, औरतों में राम राम बोली और किसी भी औरत ने उन्हें राम राम का जवाब नहीं दिया, क्योंकि वे सभी तो गर्व में डूबी हुई थी। थोड़ी देर में एक डाबरी आई। सीता जी ने उससे भी राम राम किया और बोली, तुम हमारी राम कथा सुन लो। डाबड़ी बोली, आपकी राम कथा मैं नहीं सुनती, मैं तो अपने घर को जा रही हूँ। सीता जी बोली, मेरे राम लक्ष्मण भूखे हैं।
डाबड़ी बोली, कौन से राम लक्ष्मण? मैं तो घर को जाती हूँ, मुझे तो मेरी माँ बुला रही है। इतना कहकर डाबड़ी अपने घर को चली गई। सीता जी को गुस्सा आ गया। पूरी सोने की नगरी पीतल की हो गई। डाबड़ी की माँ ने पूछा, जेवर, मटका, इंडनी सब खोटे कहाँ से कर लाई? डाबड़ी ने कहा, मुझे तो पता नहीं, मैं तो जो पहने हुई थी वही लेकर घर आई हूँ। पर कुएँ पर एक सुंदर सी तपस्वनी बैठी हुई थी। उसने कहा कि मेरी राम कथा सुन लो, परंतु मैंने मना कर दिया, जिससे उसने कुछ टोटका कर दिया, वो मुझे मालूम नहीं। माँ बोली, जाओ, उसकी राम कथा सुन तो सीता जी हैं, वापिस जाओ, अपने घर में रिद्धि सिद्धि हो जाएगी, अपनी तो पूरी नगरी ही पीतल की हो गई है। डाबड़ी बोली, मैं तो वापस नहीं जाती। इतने में उसकी बेटे की बहू आई। उसने कहा, आपकी आज्ञा हो तो सीता जी के दर्शन मैं कराऊं और उनसे राम कथा सुनाऊं। सासू बोली, जा बेटी, सीता जी की राम कथा सुना, गहना कपड़ा सब पीतल की ही पहन पहन जा। बहू कुएँ पर जाकर बैठ गई, खाली मटका पानी से भरे और फिर खाली करे। यह देख सीता जी बोली, तुम्हारे घर में कोई काम नहीं है क्या? बहू बोली, माता जी मैं तो सारा काम निपटा कर आई हूँ। तब सीता जी बोली, तूने मुझे माता जी कहा है, यह सुनकर मेरा मन खुशी से हर्षित हो गया है। अगर समय हो तो मेरी राम कथा सुन ले। बहू बोली, माता जी आप राम कथा सुनाइए, आपकी राम कथा सुनकर ही मैं घर को जाऊँगी। चंदन चौकी मोतियन का हार, राम कथा हमारे गले का हार। राम ध्याऊं राम मनाऊं, राम कहे तो परदेश जाऊं। सीता जी बोली, तूने मेरी इज्जत रखी, भगवान तेरी इज्जत रखेंगे। हमारी मृत्यु लोक में तुमने सहायता की है, भगवान तेरी स्वर्ग लोक में सहायता करेंगे। सीता जी ने राम कथा सुनानी शुरू की। बहू राम कथा सुनने लगी। आओ राम बैठो राम, जल भर झारलर लाई राम, कीकर की दातुन लाई राम, ठंडा जल भर लाई राम, सा परिवार पधारो राम, जुगला टोपी पहनो राम, कड़ा किंकर पहनो राम, माखन मिश्री लाई राम, माखन मिश्री खाओ राम, स्वर्ण सिंहासन लाई राम, स्वर्ण सिंहासन विराजो राम, झालर टिकोरा लाई राम, झालर टिकोरा बजाऊं राम, शंख ध्वनि लाई राम, झुक झुक पांव लगाऊं राम, निरखता रोमन मोहे राम, चरण अपनी ले लो राम, दूध कटोरा लाई राम, सीता चरण दबाए राम, सुखवर सेज सजाओ राम, झालर पंखा ढोलो राम, हमें राम तुम ही राम, रोम रोम में बसो श्री राम, घट घट में भी राजो राम, मुख में तुलसी बोलो राम, खाली बैठे क्या काम, जब बोलो जब राम ही राम, बोलो पंछी राम ही राम, पूर्ण होए सब काम, मेवा चिरंजी लाई राम, रुच रुच भोग लगाओ राम, खट्टा मीठा चखो राम, चरखा परखा लाई राम, चरखा परखा चखो राम, जो भावे सो ले लो राम, मन में धोखा रखना न राम। राम कथा पूर्ण हुई। तब सीता जी बोली, तूने हमारी सारी राम कथा सुनी, हमारी सहायता की, तुमने हमारे भूखे राम लक्ष्मण को खाना खिलवान तुमको सातों स्वर्ग का सुख देंगे। सीता माता का आशीर्वाद ले बहू अपने घर को जाने लगी तो सीता जी ने अपने गले का हार उतार कर बहू को पहना दिया। बहू अपने घर जाकर सासू जी से बोली, मेरा मटका सिर से उतारो। सासू जी बोली, हे बेटी, इंडली हीरे से झिलमिला रही हैं, ये सब चीजें तू कहाँ से लाई? राजा की जी सुनेंगे तो दंड देंगे। बहू बोली, मैं तो सीता जी से उनकी राम कथा सुनकर आ रही हूँ, उनकी कृपा से ही ये सब हुआ है। सासू बोली, ठीक है, रोज तुम राम कथा सुन आया करो। बहू रोज सीता जी के पास राम कथा सुनने जाने लगी। सुनते सुनते एक वर्ष गुजर गया। तब बहू ने कहा, सीता जी कहानी का उदापन बताओ। सीता जी बोली, सात लड्डू एक नारियल लेना, फिर उनके साथ भाग करना, एक भाग मंदिर में चढ़ाना, दूसरा मंदिर बनने के जितना फल मिलेगा, एक भाग तालाब में चढ़ाना, जिससे तालाब के खुदवाने जितना धर्म होगा, एक भाग भागवत पर चढ़ाना, जिससे भागवत सुनने का फल मिलेगा, एक भाग तुलसी पर चढ़ाना, जिससे तुलसी जी की शादी करने जितना फल मिलेगा, एक भाग कुंवारी कन्या को देना, जिससे कन्यादान का फल मिलेगा, एक भाग ब्राह्मण को देना, जिससे ब्राह्मण को खाना खिलाने जितना फल मिलेगा, एक भाग सूर्य भगवान को चढ़ाना, जिससे तैतीस करोड़ देवी देवता, देवी देवताओं को भोग लगाने जितना फल मिलेगा। बहू जल्दी जल्दी घर गई, सात लड्डू और एक नारियल लाई, उसके साथ बराबर भाग किए, एक भाग मंदिर में, एक भाग तालाब में, एक भाग भागवत में, एक भाग तुलसी में, एक कन्या को, एक ब्राह्मण, एक सूर्य भगवान को चढ़ाया। सूर्य भगवान को चढ़ाने से तैतीस करोड़ देवी देवताओं ने भोग लगा लिया। अब बहू फिर सीता जी के पास आई और बोली, माता जी मैंने सबका उद्यापन कर दिया। सीता जी बोली, अच्छा बहू अब बैठ जाओ, सात दिनों बाद वैकुंठ धाम से विमान आएगा। सो सात दिनों के बाद ही वैकुंठ धाम से विमान रिमझिम रिमझिम करता हुआ आया। बहू बोली, सासू जी विमान आया है, आप भी चलो। सासू जी बोली, बहू मैं अकेले कैसे जाऊं, अपने ससुर जी को ले लो, अपने माता पिता को ले लो, भाई बंधु कुटुंब कबीले को ले लो।
अड़ोसी पड़ोसी को ले लो। बहू ने सबको विमान में बिठा दिया। विमान फिर भी खाली रहा। इतने में ननद आई, बोली, भाभी जी, मुझे भी विमान में बिठा लो। माता जी ने देखा, विमान में जगह नहीं थी। बहू सीता जी से बोली माता जी हमारी ननद रानी को भी बिठाओ। सीता जी बोली, तुम्हारी ननद घमंड से भरी हुई है और हमारे विमान कच्चे धागे से बना हुआ है, यह टूट जाएगा। ननद बोली, भाभी जी, मैं यहाँ अकेली रहूँगी तो सांप बिच्छू खा जाएँगे। भाभी जी बोली, अपनी करनी आप ही भोगो, हम अपनी करनी से सीता माता के साथ जा रहे हैं। इतने में बहू अपने पति के साथ विमान में विराजमान हो गई। यह देख नगर के सभी लोग इकट्ठे हो गए और पूछने लगे, बहू, आपने ऐसा कौन सा धर्म का कार्य किया जो सब लोग सीता जी के साथ विमान में वैकुंठ धाम जा रहे हैं? आपने रामायण का पाठ किया, गीता जी का पाठ किया या कोई अखंड पुण्य किया है जिससे कि स्वर्ग से विमान लेने के लिए आया है? बहू बोली, मैंने तो, मैंने तो केवल सीता माता से राम कथा सुनी और उसका उद्यापन किया है। नगरी के लोग कहने लगे, बहू, हमें भी राम कथा सुनाओ। बहू ने सबको राम कथा सुनाई। राम कथा संपूर्ण होते ही पूरी नगरी सोने की हो गई। बहू बोली, जो कोई राम कथा की 108 पुस्तकें बांटेगा, उनको भी उतना ही फल मिलेगा जितना मुझे मिला। सभी नगरवासियों ने राम कथा की जय जयकार की। सीता जी ने सबको विमान में बिठा लिया। विमान स्वर्ग के रास्ते चल पड़ा। स्वर्ग के सातों द्वार अपने आप खुल गए। प्रथम द्वार द्वार पर नाग देवता सामने आए। सातों द्वार पार करने के बाद विमान स्वर्ग से नीचे उतरा। तैतीस करोड़ देवी देवता बहू से पूछने लगे, तुमने ऐसा कौन सा पुण्य का कार्य किया है जिससे कि स्वर्ग के सातों द्वार पार करके हमारे पास आई हो? बहू बोली, मैंने तो सीता माता से राम कथा सुनी, उसका उद्यापन किया। तैतीस करोड़ देवी देवता बोले, हमें भी राम कथा सुनाओ। बहू ने सबको राम कथा सुनाई। बहू ने कहा, राम ध्याऊं, राम मनाऊं, राम कहे तो परदेश जाऊं। सभी देवी देवता सीता माता की जय जयकार करने लगे। आप भी सबको मिलकर जय श्री राम की कथा सुनाएँ। अगर मित्रों आपको यह राम कथा अच्छी लगी है तो।
मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में जय श्री राम अवश्य लिखें।